Welcome back friends और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे frozen food से रिलेटेड सेफ्टी के बारे में। देखिए फ्रेश फ़ूड हमेशा ही बेस्ट माना गया है कि ताज़ा ताज़ा जो सब्जियां हैं वो खाएं, फ्रेश खाना खाएं, लेकिन आज की जो हमारी लाइफस्टाइल है उसमें frozen food हमारी ज़िंदगी का एक हिस्सा बन गया है। तो आज के इस वीडियो में मैं बात करूंगी कि आप किस तरीके से frozen food को बगैर किसी हार्मफुल इफेक्ट के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आप इन सभी टिप्स का इस्तेमाल कर सकें और frozen food को बगैर किसी नुकसान के आप इस्तेमाल में ला सकें। नंबर वन, frozen food खरीदने की बजाय घर में बना के आप फिर उस फूड को फ्रीज़ करें, वो हमेशा ही बेहतर होता है, क्योंकि बाहर से जब आप frozen food खरीद के लेके आते हो उसमें बहुत तरह के फूड एडिटिव्स होते हैं, फ्लेवर एनहेंसर होता है और प्रिजर्वेटिव्स होते हैं, जो कि अगर आप रेगुलर इस्तेमाल करते हो तो उससे बहुत सारे निगेटिव इम्पैक्ट हमारे हेल्थ पे पड़ सकते हैं। तो इसलिए हमेशा घर पे खाना बना के फिर उसको फ्रीज़ करें, वो हमेशा एक बेहतर ऑप्शन है बाहर के फ्रोज़न खाने को ला के फ्रीज़ करने से। नंबर टू, अगर आप अपने घर पे खाना फ्रीज़ कर रहे हो तो मेक श्योर करें कि आपके यहाँ जो इलेक्ट्रिसिटी की सप्लाई है वो 24 आवर्स रहे। फ्रीज़र का या डीप फ्रीज का जो टेम्परेचर है वो फ्लक्चुएट ना हो, जिससे कि खाने की जो प्योरिटी है, जो शुद्धता है वो बनी रहेगी और खाने की क्वालिटी डिटेरियोरेट नहीं होगी और आप उस खाने को काफ़ी लंबे समय तक इस्तेमाल कर सकते हो। Personally I have used home made frozen food up till six months. छः महीने तक मैंने uh, घर पे खाना जो बना के मैं रखती हूँ कभी, तो इमरजेंसी केसेस में या फिर कुछ ऐसे frozen food जो कि थोड़ा थोड़ा करके यूज़ करते हैं, सीजनल होते हैं, हमेशा नहीं मिलते, तो उस तरह के खानों को अगर आप घर पे बना के या फिर उसको प्रोसेस करके फ्रीज़ करते हो तो छः महीने तक बगैर किसी प्रिजर्वेटिव के उसको स्टोर कर सकते हो। जब भी आप खाना फ्रीज़ करते हैं तो, तो छोटे छोटे पोर्शंस बना के फ्रीज़ करें, ताकि एक बार जिस खाने को आपने बाहर निकाल के थॉ कर लिया, यानी कि रूम टेम्परेचर पे आप ले आए, उसे आप उसके बाद कंज्यूम कर लो, उसे वापस से आपको फ्रीज़ नहीं करना है। कोई भी सब्जी भाजी जब आप कट करके उसको फ्रीज़ करते हो कि आप जब भी आपको बनाने का मन हो फटाफट से आपने निकाला और बना लिया, तो उस कंडीशन में हमेशा ही फ्रूट्स को या वेजिटेबल को आप जो भी चीज़ स्टोर कर रहे हो अच्छे से क्लीन करके वॉश करके फिर स्टोर करें, क्योंकि फ्रोज़न खाने को आप वापस फिर वॉश नहीं कर सकते। सो इसीलिए फ्रीज़ करने के पहले उसे अच्छे से क्लीन और वॉश कर लें। नंबर फोर, हमेशा BPA free food grade plastic container या फिर जिपलॉक पाउचेज यूज़ करें खाने को स्टोर करने के लिए, खाने को फ्रीज़ करने के लिए। और अगर आप उन डब्बों को या फिर उन जिपलॉक बैग्स को वापस से रीयूज़ कर रहे हो तो मेक श्योर करें कि आपने अच्छे से क्लीन किया हो, अच्छे से स्टरलाइज किया हो और तभी आप उसमें खानों को फिर से स्टोर करें या फ्रीज़ करें, क्योंकि कॉन्टेमिनेटेड डब्बे में अगर आप आ, किसी भी खाने को फ्रीज़ करोगे तो फिर आपके खाने की क्वालिटी और प्योरिटी जो है वो बरकरार नहीं रहेगी काफ़ी समय तक। साथ ही साथ हमेशा ही एयर टाइट डब्बे में खाने को भर के रखें और अगर जिपलॉक पाउचेस वगैरह में आप रख रहे हैं तो कोशिश करें कि जहाँ तक भी एक्स्ट्रा एयर हो वहाँ उसे उस जिपलॉक पाउच से निकाल दें। मोस्टली हम जो खाने होते हैं उन्हें प्लास्टिक के डब्बों में या फिर प्लास्टिक के जो जिपलॉक पाउचेज होते हैं उसमें स्टोर करके रखते हैं। और जब हमें रीहीट करना होता है तो कई बारी हम डायरेक्ट उन पाउचेज़ को या फिर डब्बों को माइक्रोवेव कर देते हैं, लेकिन हमें ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए। जब भी आप खाने को फ्रीज़र के बाहर निकालते हो, दो चार मिनट के लिए छोड़ दो और उसके बाद उसे किसी दूसरे बोल में ट्रांसफ़र कर लो जो कि शीशे का हो या फिर सेरामिक का हो जो माइक्रोवेव सेफ हो। अगर आप माइक्रोवेव में खाने को गर्म करने वाले हो तो या तो माइक्रोवेव सेफ जो शीशे के बोल होते हैं या फिर सेरामिक बोल्स होते हैं उसमें गर्म करें, या फिर आप अगर कुकटॉप पे यानी कि गैस स्टोव पे गर्म करना चाहते हो तो स्टील के बर्तन में या फिर जो भी मेटेलिक बर्तन है उसमें आप गर्म करें। प्लास्टिक के डब्बों में खाना रख के कभी भी उसे गर्म नहीं करना चाहिए, इससे उस खाने में बहुत सारे हार्मफुल केमिकल कंपाउंड्स क्रिएट होते हैं प्लास्टिक के डब्बों के थ्रू, जो कि हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही हानिकारक हैं। जब भी आप खाने का कोई पोर्शन स्टोर करते हो, फ्रीज करते हो, तो उसके ऊपर डेट का एक लेवल ज़रूर लगा दें, जिससे कि आपको पता रहे कि इस पर्टिकुलर खाने को आपने कब स्टोर किया है। तो जिस खाने को आपने पहले स्टोर किया है उसे कोशिश करें कि पहले कंज्यूम कर लें। And last but not the least, घर में बने खाने को अगर आप स्टोर करते हैं तो देखिए छः महीने तक तो आपको किसी भी तरह की एक्स्ट्रा प्रिजर्वेटिव, जो भी केमिकल प्रिजर्वेटिव्स वगैरह होते हैं उसका इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है। बस जब आपका खाना बन जाए और उसके बाद जैसे ही वो खाना रूम टेम्परेचर पे आ जाए, अच्छे से ठंडा हो जाए, उसके बाद आपको जो भी पोर्शन फ्रीज़ करना है पहले ही निकाल के उसको फ्रीज़ कर लें। गर्म खाने को कभी डायरेक्टली फ्रीज़ नहीं करें। खाने को बहुत देर तक, मतलब बनने के बाद बारह घंटे पंद्रह घंटे के बाद फ्रीज़ करना अवॉइड करें। आपने जिस वक्त बनाया आपको लग रहा है खाना एक्स्ट्रा है या फिर इतने से खाने को मुझे फ्रीज़ करना है, तो उसी वक्त जैसे ही खाना ठंडा हो वैसे ही आप उसको फ्रीज़ कर दें और आपका खाना छः महीने तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा बगैर किसी प्रिजर्वेटिव के। आज के इस वीडियो में इतना ही। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें इस जानकारी को, and don't forget to subscribe our channel. Thank you so much.